हेलो जी, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हो सभी लोग? आशा उम्मीद है कि सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो ये गुलाब जामुन आप लोग देख रहे हो, मैंने एक रेसिपी देखी थी ब्रेड से गुलाब जामुन बनाने की और कितने सॉफ्ट हैं ये तो आप लोग देख ही रहे होंगे। लास्ट टाइम हमारी काजू कतली की रेसिपी जो है ख़राब हो गई थी और जिसकी वजह से मुझे ना बहुत बुरा लगा। तो मैंने सोचा है कि यार इस बार तो कोई मिस्टेक होने ही नहीं देंगे और मैं और मेरी बेटी बैठ गए हैं रात के टाइम पे यहाँ पर गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो सबसे पहले ना हमने एक ब्रेड लिया, बड़ा वाला ब्रेड जो फोर्टी रुपीज़ का आता है बड़ा वाला, उसका हमने पूरा यूज़ किया और इसके ये जो कॉर्नर्स है ना इनको हटा दिया है कुछ इस तरीके से। तो मेरी बेटी बैठ रखी है यहाँ पर ब्रेड्स को तोड़ने के लिए और मैं इनको साइड में कट कर रही हूँ। जैसे कि आपको पता है कि सोना को बहुत ज़्यादा शौक है हेल्प करने का और उसको बहुत अच्छी लगती है ये सारी चीज़ें, तो क्रिएटिविटी का उसमें बहुत ज़्यादा जो है उसको अच्छा लगता है। तो इससे जो है टाइम भी मतलब उसको ये रहता है ना कि फटाफट बन के देखना है कि ये चीज़ लास्ट में कैसी दिखेगी, जिसकी वजह से वो फुल मेहनत से जो है हेल्प करती है हमेशा दूसरों की। और ऐसे में देखो फटाफट भी हो रहा था, मैं इसके कॉर्नर्स को काट रही थी और जो है सोना यहाँ पर तोड़ रही थी। तो इसके जो कॉर्नर्स है ना ये आपको फेंकने नहीं है, मैं भी पहले इनको फेंक देती थी, लेकिन ये ना काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होते हैं और काम आते हैं। जब तक ब्रेड की एक्सपायरी है तब तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हमको क्या करना है कि दूध ले लेना है। दूध आपको ना ना तो ज़्यादा ठंडा लेना है और ना ही गर्म दूध लेना है, नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर का होता है। और थोड़ा-थोड़ा करके इसको इस तरीके से ब्रेड में डालना है और थोड़ी देर के लिए आपको ना इसको ढक देना है। तो इससे क्या होगा कि ब्रेड इसको ना सोक कर लेगा अच्छे से। दूध ना आपको बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, इतना ही डालना है जितना कि ये आटे की तरह गुथ जाए। तो अब हमने इसको थोड़ी देर के लिए ढका और उसके बाद जो है ढक्कन हटाने के बाद मैं ना इसको इस तरीके से मैश करूँगी जैसे हम आटा गूंथते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से हम इसको गीला वो गूंथ लेंगे और इसकी लोइयाँ बनाएंगे छोटी-छोटी। तो ये जो लोइयाँ हैं ना थोड़ा सा तेल में जाके ये फूलती हैं, तो इस वजह से मैं इनको छोटी-छोटी बनाऊंगी। आप चाहे तो इसकी जो शेप है ना वो चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन हमने गोल गोल ही बनाई। और आज इतनी भयंकर गर्मी हो रही है ना कि सोना और मैं अंदर एसी में बैठ के जो है ये सारा काम कर रहे हैं, क्योंकि किचन में अगर इतनी देर खड़े रहते हैं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। और लास्ट टाइम सोना ज़बरदस्ती मेरे साथ किचन में रही थी तो उसकी तबीयत भी थोड़ा ख़राब हो गई थी, क्योंकि वहाँ पर ना हीट लगती है बहुत ज़्यादा। अब बच्चे हैं, बच्चों का मन भी करता है, बच्चों को मना तो कर नहीं सकते, तो इस वजह से जो है मैंने कहा ये काम तो बैठ बैठ के भी कर सकते हैं हम लोग, तो इसलिए हमने अंदर पे ही सारा सामान लाया और वहाँ पर इसकी गोलियाँ बनाई। अब हम इसकी चाशनी तैयार कर रहे हैं। चाशनी के लिए जैसे मैंने एक कटोरी चीनी डाली तो एक कटोरी पानी डाला, मतलब कि बराबर का रेशियो होना चाहिए। और अगर हदी हो तो आप एक कटोरी पानी और आधा कटोरी चीनी डाल सकते हैं। और इससे ना इसको जो है उबालने देंगे। तो इसको ना आपको बहुत ज़्यादा एकदम जो चिपचिपी वाली चाशनी होती है वो नहीं बनानी, आपको बस इतना बनाना है कि ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए और हल्का सा जो है चिपकने लग जाए। तो हम फुल फ्लेम पे जो है इसको तीन चार मिनट के लिए उबाल लेंगे और हमारी जो चाशनी है वो बन के अच्छे से रेडी हो जाएगी। क्योंकि चाशनी हमें इतनी चाहिए कि गुलाब जामुन जो है उसमें डिप हो सके। और जो है एक तो वैसी चाशनी होती है ना जो बिल्कुल कम फ्लेम पे पकाई जाती है, लेकिन हमें ना इसको फुल फ्लेम पे पकाना है और तीन से चार मिनट के लिए, ठीक है। जब तक यहाँ पर ये चाशनी बनती है तब तक हमारा तेल भी रेडी है यहाँ पर। और अब नंबर है इन गुलाब जामुन को तलने का। तो इसको जो है हम क्या करेंगे, आपको ना एक दो गुलाब जामुन नहीं डालने, आपको ना पूरा एक राउंड बनाने बना लेना है। आपको देखना है कि कितने हैं आपके पास। तो जैसे मैंने कम से कम आठ से दस एक बार में डाले थे, इस तरीके से सारे एक साथ डालो और थोड़ी देर के लिए ना बस छोड़ दो। इतने बढ़िया ढंग से ये जो है ब्राउन हो जाएँगे ना। यहाँ पर आपको जो गैस का फ्लेम है वो पहले तो तेज़ रखना है, जो मतलब तेल गरम हो जाए, और उसके बाद ना आपको ये मीडियम फ्लेम पर रख देना है। तो थोड़ी देर के लिए आप इनको छोड़ देंगे और उसके बाद जो है इसको इस तरीके से हिलाते रहेंगे। साथ ही साथ में आपको चाशनी रेडी रखनी है। आपको ऐसा नहीं करना कि पहले आपने गुलाब जामुन बना दिए और उसके बाद जो है आप चाशनी बना रहे हो, क्योंकि जब आप इनको यहाँ से फ्राई करोगे ना तो आपको इनको साइड में बिल्कुल भी नहीं रखना है, आपको इनको डायरेक्टली सीधे चाशनी में डालना है। इससे क्या होगा कि गरम-गरम जब ये रहेंगे ना तो इनके अंदर जो है चाशनी अच्छे से चली जाएगी और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होंगे। यहाँ पर मेरी बेटी जो है कंटिन्यू देख रही है और इंतज़ार कर रही है और आरू ना अंदर से बोल रहा है कि मम्मी बन गए, मम्मी बन गए। उसको मिठाइयाँ बहुत ज़्यादा पसंद है और स्पेशली गुलाब जामुन, रसगुल्ले वगैरह उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट राउंड निकाल दिया है, ये देख सकते हैं, और डायरेक्ट इनको जो है चाशनी में डाल दिया है। तो काजू कतली की वजह से जो है मुझे ऐसा लग रहा था कि पता नहीं ये भी अच्छे बनते हैं या नहीं बनते हैं, लेकिन ये काफ़ी अच्छे बने थे। और साथ साथ में मैं सोना को कह रही थी कि सोना तो इस पर थोड़ा सा वेट दे ताकि ये अच्छे से डीप हो जाए, क्योंकि अभी हमने ये बोल में रखे हैं, बाद में हम इसको थोड़ा सा और गहरे बर्तन में रख देंगे जब सारे के सारे गुलाब जामुन हो जाएँगे ना। और मुझे लग रहा था कि मैंने चाशनी थोड़ा सा कम बना दी है, ये देख सकते हैं कितनी अमेजिंग लुक आ रहा है, उतना ही टेस्टी ये खाने में भी हो रहा था। तो जैसे कि मैं बोल रही थी कि मुझे लगा कि मैंने चाशनी कम बना दी, इसलिए मैंने वापस से दोबारा से चाशनी बना रही हूँ। बगल में जो है मैंने पतीली रखी है। तो जब तक हमारा ये सेकंड राउंड बनता है तब तक हमारी दूसरी चाशनी भी रेडी हो जाएगी और तब हम इनको एक साथ मिक्स कर देंगे। इसलिए मैंने गैस का फ्लेम भी थोड़ा सा कम कर दिया है ताकि हमारी चाशनी बनने में जितना टाइम लगे उतना ही टाइम जो है इन गुलाब जामुन को फ्राई होने में लगे। तो इस तरीके से जब आप गुलाब जामुन बनाओगे ना, ट्रस्ट मी एक बार ट्राई करना। मैं मेरे को ना मतलब ऐसे बनाना नहीं आता, जैसे ये सोडा वगैरह ईस्ट वगैरह डाल के पूरा बैटर बनाना नहीं आता, ना ही मैंने कभी ट्राई किया। तो इस वजह से मेरे लिए ये बहुत ही अच्छा था कि ब्रेड में तो ऑलरेडी ये चीज़ें डली हुई होती हैं, तो ब्रेड में इतना कुछ ज़्यादा झंझट नहीं था करने का। तो एक बार आप लोग भी ना ट्राई करके देखना, बहुत अच्छे बने थे। मैंने जब बनाए तो बहुत टेस्टी बने थे, बहुत सॉफ्ट। और पता है क्या हुआ, जैसे जैसे इनको जब ज़्यादा ज़्यादा टाइम होता रहा ना, जैसे आज बना दिए उसके बाद ठंडे होने के बाद हमने इनको फ्रिज में रखा, नेक्स्ट डे जब बच्चों ने स्कूल से आके खाया ना तो और भी ज़्यादा टेस्टी हो रहे थे, बहुत ज़्यादा स्वाद हो रहे थे। तो मैं तो भाई जब भी बच्चों का मन करेगा तब भी बनाया करूँगी। और ये देख सकते हैं इनका जो कलर है ना इतना सुंदर है, जितनी मुझे उम्मीद भी नहीं थी उससे भी अच्छा बना है। तो ऑनलाइन रेसिपीज़ कभी-कभी काम कर जाती हैं, कभी-कभी काम नहीं करती हैं। ये देख सकते हैं इनका जो कलर है कितना सुंदर है और तेल में जाने के बाद ना ये थोड़ा सा इनका जो साइज़ है वो बड़ा हुआ है। अब हमने इनको सीधा चाशनी में डाल दिया है। ये देख सकते हैं जो सेकंड वाला राउंड है इसको हम डाल देंगे अब पतीली में और ऊपर से जो है गर्मा गर्म चाशनी इनके ऊपर डालेंगे। तो इतने सुंदर लग रहे थे ना, इतने सुंदर कलर देखो आप कितना प्यारा लग रहा है इसका, ये देख सकते हैं। और अब हम इनको डालेंगे पतीली में। तो जो मेरी दूसरी वाली चाशनी है ना वो बन के रेडी हो रही है, मतलब हो ही गई। तो इसके ऊपर अब जो है मैं उसको डाल दूँगी और फिर इन सारों को एक साथ मिला दूँगी। तो मुझे पहले इतना मेज़रमेंट नहीं आया कि चाशनी कितनी बनाऊँ और इसके कितने बनेंगे, तो इस हिसाब से। और आपको ना चाशनी इतनी बनानी है कि ये सारे के सारे डिप हो सके। अब देखिए सारे हमने एक साथ मिला दिए, चाशनी भी एक साथ कर दी और कुछ इस तरीके से जो है इनका लुक है। अब ये ना बहुत ज़्यादा गर्म है और थोड़ी देर बाद जब ये ठंडे हुए तो ये देख सकते हैं कि क्या बढ़िया, इतने सॉफ्ट है ना, इतने सॉफ्ट है। देख सकते हैं मैं हाथ से इनको पिचकाऊंगी तो ये बहुत इजीली टूट जाएंगे, बहुत हार्ड नहीं है। देख सकते हैं कितने टेस्टी हो रहे हैं, बहुत अच्छा टेस्ट था इनका। आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में।